Good morning friends, welcome to Step Study Centre by Mukul sir. जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा मध्य प्रदेश प्रारंभिक परीक्षा के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, जिसके लिए आने वाले समय में परीक्षा की करवाई जानी है। तो इसलिए आप सभी लोगों को लिए एक PRE CLASS लेकर आए हैं हम, जिसमें आप सभी को मध्य प्रदेश की संपूर्ण सामान्य ज्ञान, जिसमें आने वाली परीक्षाएं चाहे MPPSC हो, चाहे व्यापम हो, चाहे कोई भी हो, जो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा आयोजित कराई जाती है, के लिए बहुत महत्वपूर्ण तथ्यों सहित आपके लिए एक क्लास लाए हैं जो बिल्कुल फ्री है। बस वो उन विद्यार्थियों के लिए है जो विद्यार्थी कोचिंग नहीं जा सकते हैं, ठीक ना। अब तो देख लीजिए, सबसे पहले यहाँ कितनी अच्छी बात कही गई है। हाँ देख लीजिए तो कितनी अच्छी बात कही गई है। आप जब एग्ज़ाम में टॉप करने का सपना देख रहे होते हैं, क्या लिखा है, आप जब एग्ज़ाम में टॉप करने का सपना देख रहे होते हैं, उस समय एक टॉपर अपनी नींद त्याग कर पढ़ रहा होता है। बस इसको ध्यान रखिए कि आप जब सपने देख रहे हैं ना, एक दूसरा व्यक्ति उस सपने को सच करने में लगा हुआ है, तो आप सपने तो देखिए, साथ में उस सच करने को, उसको सच करने के लिए भी अपने कार्य को लगनशील रहिए। ये नहीं कि केवल सपने देख लिए, सपने देखने से कुछ नहीं होता है। सपने देखना अच्छी बात है, लेकिन उसको अपने ऊपर वो करना कि जिससे तुम्हारे सपने सच हो सकें, उससे ज़्यादा अच्छी बात है। तो बस आपका यही मेरा मोटिवेशन कोटे था कहने का कि आप लोगों को यदि सपने देख रहे हो ना, तो उसको पूरा करने के लिए वो अपने अंदर जज्बा जुनून लाओ, जिससे कि सामने वाला बंदा भी देखे तो कहे कि यार हाँ भाई वो पढ़ रहा है, हाँ भाई वो कर रहा है उसकी मेहनत। तो इसका अच्छे से एक बार पढ़ लेते हैं। आप जब एग्ज़ाम में टॉप करने का सपना देख रहे होते हैं, उस समय एक टॉपर अपनी नींद त्याग कर पढ़ रहा होता है। तो अब आप बस आपको यही ध्यान रखना है कि जब भी आप एक सपना देखें कि मैं टॉपर बन जाऊंगा क्या, मैं टॉपर बन जाऊंगी क्या, तो बस उसके लिए तुम्हें ये सोचना है कि जब तुम सोच रही हो ना या सोच रहे हो ना, तो उस समय एक दूसरा लड़का या लड़की क्या कर रहा है, उतने समय के लिए पढ़ाई कर रहा है जिस समय तुम सोच रही हो। तो इसलिए एक बार सोच लो, फिर सोचना बंद कर दो, सीधा तुम्हारा काम है पढ़ाई करना, ठीक ना। तो देखते हैं हम आज का लेक्चर क्या है। हमारा आज का लेक्चर, आज के लेक्चर में हम मध्य प्रदेश के प्रमुख पर्वतों के बारे में पढ़ेंगे, उनके प्रमुख स्थान, उनकी कितनी ऊंचाई है, सबसे ऊंचा शिखर कहाँ है, कहाँ कहाँ है इसका क्षेत्र है, तो देख लेते हैं। और वीडियो को पूरा जरूर देखना, यदि आप बीच में नहीं देखना चाहते तो अंत में देखना, क्योंकि वहाँ पर शॉर्ट ट्रिक्स दी गई हैं जो आपको बताएंगी कि मध्य प्रदेश के कितने राज्यों से सीमा छूती हैं और कितने राज्य मध्य प्रदेश के कितने ज़िले हैं जो सबसे कम सीमा किस राज्य से छूती है, सबसे ज़्यादा सीमा किस राज्य को छूती है। तो इस सब के बारे में आपको देखना है, तो इसलिए आपको अंत तक बने रहना है। और अगर नहीं देखना है तो कोई बात नहीं है, आपकी इच्छा है, ठीक ना। तो बढ़ते हैं हम आज की लेक्चर की तरफ। क्या है हमारा लेक्चर?
तो मध्य प्रदेश के प्रमुख पर्वतों के बारे में इस लेक्चर में पढ़ाया जाना है। तो मध्य प्रदेश की अधिकांश भाग कैसा है? पठारी है। मध्य प्रदेश का अधिकांश भाग पठारी है, इसको ध्यान रखना है। लेकिन प्रदेश में भी पर्वत हैं, लेकिन प्रदेश में क्या है? पर्वत भी पाए जाते हैं। प्रमुख पर्वत कौन कौन से? तो अब इन पर्वतों के बारे में थोड़ा देख लीजिए, अब डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले पर्वत आता है विंध्याचल पर्वत। कौन सा पर्वत आता है? विंध्याचल पर्वत। दूसरा आता है सतपुड़ा पर्वत आता है मध्य प्रदेश में। तीसरा आता है अरावली पर्वत, चौथा आता है अमरकंटक, पांचवा आता है महादेव मैकल पहाड़ियाँ और छठवां आता है राजपीपला पर्वत श्रेणी। तो बस आपको छह पर्वत श्रेणियां हैं मध्य प्रदेश में। इन पर्वत श्रेणियों में चार महत्वपूर्ण हैं और चार भी नहीं है, वो तो बस आपको पढ़ाने लिखने के लिए है कि भाई हाँ लिख लो। लेकिन विंध्याचल पर्वत श्रेणी, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी, अरावली पर्वत श्रेणी, अमरकंटक पर्वत श्रेणी, महादेव पर्वत श्रेणी और राजपीपला पर्वत श्रेणी के बारे में आपको यहाँ पढ़ाया जाएगा और समझाया जाएगा। तो देख लीजिए, सबसे पहले आते हैं हम विंध्याचल पर्वत पर कि विंध्याचल पर्वत का कहाँ, ये हिमालय से भी प्राचीन है। क्या है ये? हिमालय से भी प्राचीन कौन सा पर्वत है? विंध्याचल पर्वत। क्वेश्चन आ सकते हैं, बहुत पर्वत ऐसे जो हिमालय से प्राचीन है। हिमालय से प्राचीन कौन सा पर्वत है? विंध्याचल पर्वत है, सबसे पहली बात। दूसरा, जो नर्मदा नदी के उत्तर से, क्वेश्चन आ सकता है कि विंध्याचल पर्वत नर्मदा नदी की किस दिशा से निकला है? तो विंध्याचल पर्वत नर्मदा नदी के उत्तर से निकला है। कहाँ से निकला है? उत्तर पूर्व में पश्चिम की ओर फैला है। कहाँ फैला है? नर्मदा नदी की उत्तर पूर्व में पश्चिम की ओर फैला है, इसको विशेष ध्यान रखना है। इसकी ऊंचाई कहाँ कितनी कितनी है? तो इसकी ऊंचाई कहीं चार सौ संतावन मीटर से छः सौ दस मीटर तक है और कहीं कहीं इसकी ऊंचाई नौ सौ चौदह मीटर भी देखने को मिलती है। अब इसके उत्तर में मालवा का पठार है। इसके उत्तर में क्या है? मालवा का पठार, इसको ध्यान रखना है। अभी जब हम पठार को पढ़ाएंगे ना तो उसमें आपको मालवा का पठार सब पठार पढ़ा दिए जाएंगे। अभी तो केवल आपको ये पर्वत दिखा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, तो इसलिए पर्वत के बारे में बता रहे हैं। तो इसके उत्तर में काय का पठार है? मालवा का पठार है। आपसे क्वेश्चन आ सकता है कि विंध्याचल पर्वत के उत्तर में कौन सा पठार है? तो कौन सा पठार है? मालवा का पठार है। ये क्वेश्चन सीधा आंसर लगा देना है। और इस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? इस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी क्या है? अमरकंटक। क्या है? इसको मैं पेन बदले दे रहा हूँ। इस पर्वत की सबसे ऊंची चोटी अमरकंटक, इसको ध्यान रखना है। और पूर्वी क्षेत्र में यह भांडेर के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन आता है कि विंध्याचल पर्वत पूर्वी क्षेत्र में किस नाम से जाना जाता है? तो भांडेर, किसने? भांडेर नाम, भांडेर पर्वत के नाम से जाना जाता है, यह ध्यान रखना है। इससे अनेक नदियां निकलती हैं। क्वेश्चन आता है कि विंध्याचल पर्वत से कौन सी नदी नहीं निकलती है, ये ऐसा क्वेश्चन आता है। तो वो आपको ये ध्यान रखना है कौन कौन सी नदियां निकलती हैं, तो वो मैं बता दे रहा हूँ। नर्मदा, सोन, केन, बेतवा, कौन कौन चार प्रमुख नदियां हैं। सोन एस टी इसको कहते हैं सोन, देख लीजिए यहाँ, नर्मदा, सोन, केन, बेतवा, नर्मदा, सोन, केन, बेतवा जो चार नदियां हैं वो कहाँ से निकलती हैं? विंध्याचल पर्वत से निकलती हैं। और इनमें से आपको क्वेश्चन ऐसा आता है निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक से नहीं निकलती है? या अमरकंटक से निकलती है, वहाँ नर्मदा नदी का नाम नहीं रहेगा। तो कौन सी नदी है? ये सोन नदी जो है वो अमरकंटक से निकलती है, इसको ध्यान रखना है। यह काय से बना हुआ है? बालू पत्थरों से बना हुआ है, इसको भी ध्यान रख लेना थोड़ा। और बस ज़्यादा इसमें कोई ध्यान रखने योग्य बात नहीं है, बस आपको दो चीज़ें तीन चीज़ें याद करना है, या तो नदियाँ याद कर लेना है, ये जो देख लीजिए यहाँ ये चारों नदियाँ प्लस ये कब हिमालय के पहले का पठार है, ये नर्मदा नदी के उत्तर पूर्व में पश्चिम की ओर फैला हुआ है। इसके उत्तर में मालवा का पठार है, इसकी सबसे ऊंची चोटी अमरकंटक है और इसे पूर्व में भांडेर नाम से जाना जाता है। बस ये चार पांच क्वेश्चन थे इस विंध्याचल पर्वत से, तो जो हमने समझा दिए हैं, और कोई पॉइंट अभी रहेगा तो वो हम आगे लेक्चर में डिस्कस कर लेंगे। अब आते हैं सतपुड़ा पर्वत पर। क्या होता है सतपुड़ा पर्वत, कहाँ कहाँ इसकी ऊंचाई कितनी है, कितना कहाँ फैला है, तो इसके बारे में देख लीजिए। यह पर्वत नदी के, कौन सी नदी? अब नर्मदा नदी। आपसे यह नदी मैं लिख नहीं पाया, कौन सी नदी है? नर्मदा नदी के दक्षिण में विंध्याचल की समानांतर लगभग, विंध्याचल पर्वत की समानांतर लगभग कितने किलोमीटर? 1120 किलोमीटर विस्तार है। कितना है विस्तार इसका? 1120 किलोमीटर इसका विस्तार है। और पूर्व से पश्चिम की ओर राजपीपला की पहाड़ियों से होकर, अभी मैंने बताया था छठवें नंबर पर आपने देखा होगा कि राजपीपला की पहाड़ियाँ लिखी थी, से होकर पश्चिमी घाट तक फैला है। कैसा फैला है? राजपीपला की पहाड़ियों से होकर पश्चिमी घाट तक फैला हुआ है। इसकी सा इसकी जो प्रमुख शाखाएं, यहाँ शाखाएं सात लिखना था, कितना लिखना था? सात लिखे दे रहे हैं हम यहाँ। इसकी इसकी सात शाखाएं, कितनी शाखाएं इसकी? सात, इसको ध्यान रखना है, सात शाखाएं हैं। मैं अमरकंटक पहली शाखा, असीरगढ़ दूसरी और महादेव प्रमुख है। कौन कौन सी प्रमुख है? अमरकंटक, असीरगढ़ और महादेव इसकी प्रमुख शाखाएं, इसको ध्यान रखना है आपको। सतपुड़ा पर्वत 700 मीटर से 1350 मीटर तक फैला है। कैसा फैला है सतपुड़ा पर्वत? 700 मीटर से 1350 मीटर तक पहुंचा है, ठीक ना, इसको ध्यान रखना है। हाँ, तो अब देख लीजिए, आपसे क्वेश्चन आएगा, मध्य प्रदेश की सर्वाधिक ऊंची चोटी कौन सी है? तो ऐसा क्वेश्चन आएगा। तो मध्य प्रदेश की सर्वाधिक ऊंची चोटी धूपगढ़ है, सबसे पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन आएगा, यह कहाँ पर स्थित है? तो पचमढ़ी के महादेव पर्वत पर स्थित है। कहाँ है? पचमढ़ी के महादेव पर्वत पर स्थित है। इसको दूसरा क्वेश्चन हो गया। तीसरा क्वेश्चन आएगा कि सतपुड़ा पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो धूपगढ़ चोटी है। चौथा क्वेश्चन आएगा, सतपुड़ा पर्वत काय की चट्टानों से बना है? तो ग्रेनाइट और बेसाल्ट की चट्टानों से बना हुआ है, ठीक ना। यहाँ चार क्वेश्चन आपको बहुत आईएमपी है, इनको देख लेना है। और आपको धूपगढ़ की जो ऊंचाई भी पूछी जा सकती है, तो ऊंचाई कितनी है? तेरह सौ पचास मीटर है, इसको भी ध्यान रख लेना है आपको। धूपगढ़ की ऊंचाई कितनी है? तेरह सौ पचास मीटर। इससे छः सात क्वेश्चन थे जो मैंने आपको बता दिए हैं। अब बढ़ते हैं हम आगे की तरफ, क्या है आगे का लेक्चर। हम्म सॉरी, हाँ। अब आते हैं हम अरावली पर्वत पर। अरावली पर्वत राजस्थान में भी है और भारत मानी मिस भारत तो में है ही, लेकिन मध्य प्रदेश में भी है, इसको ध्यान रखना थोड़ा। अब मालवा के उत्तर पश्चिमी पठार क्षेत्र में स्थित, मालवा के उत्तर पश्चिमी पठार क्षेत्र में स्थित इन पर्वतों के ढाल काफी तीव्र और सिर चपटे हैं। क्या सिरे, सिरे समझते हो? ये ऊपर जो रहता है, ऊपर सिर, सिर रहता है, सिर आपका सिर है वो सिरे कहलाता है, सिरे चपटे हैं। इस पर्वत श्रेणी की पर्वतों की ऊंचाई 304 से 914 मीटर तक। कितनी है इसकी ऊंचाई? 304 से 914 मीटर तक है। परंतु आबू के पास इसका शिखर ग्यारह मीटर तक पहुंच जाता है। क्वेश्चन इसमें देख लीजिए कौन कौन बनेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन बनेगा अरावली पर्वत का सबसे ऊंचे शिखर क्या है? तो आबू, माउंट आबू कहलाता है, जो गुरु शिखर कहलाता है। यहाँ पर क्या कहलाता है? गुरु शिखर। कितनी है ऊंचाई? ग्यारह सौ अंठावन मीटर है। और प्राचीन पर पृथ्वी पर यह सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला पर्वत है। क्वेश्चन आएगा पृथ्वी पर सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला का नाम क्या है? तो अरावली पर्वत है। यह तीन रूपों में विद्यमान है। अब कितने रूपों में विद्यमान है? तीन रूपों में। एक दूसरे के समानांतर दक्षिण उत्तर दिशा में दिल्ली के पास से गुजरात में अहमदाबाद तक 800 किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है। कितनी किलोमीटर की लंबाई में फैला हुआ है ये? 800 किलोमीटर तकरीबन। ऐसे दिल्ली के पास से दिल्ली की पहाड़ियों कहा जाता है। अब क्वेश्चन ऐसा आएगा कि दिल्ली में दिल्ली की पहाड़ियों किस पर्वत को कहा जाता है? तो आपको चारों नाम दे देंगे, विंध्याचल पर्वत, सतपुड़ा पर्वत, अरावली पर्वत, अमरकंटक पर्वत। तो आपको आंसर लगाना है अरावली पर्वत को कहा जाता है। तो आपको यहाँ देख रहे हो कितने क्वेश्चन बन रहे हैं, पाँच छह क्वेश्चन बन रहे हैं, इनको मैंने बता दिया है। अब आपको पढ़ लेना और लिख लेना है। अब आता है अमरकंटक पर्वत पर। अमरकंटक पर्वत तो है ही, वो किस पर्वत के अंतर्गत आता है? विंध्याचल पर्वत के अंतर्गत आता है। यह दस सौ सोलह मीटर तक ऊंची यह पर्वत श्रेणी पूर्व की ओर छोटा नागपुर के पठार से समाप्त होती है। कब समाप्त होती है? पूर्व की ओर छोटा नागपुर के पठार की ओर समाप्त होती है। जब हम, अब मैंने तो बताया मैं आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की कक्षा चला रहा हूँ, तो आपको भारत का भी पढ़ा दूंगा थोड़ा बहुत, ठीक ना। तो आप देख लीजिए। इसके बाद आता है महादेव या मैकाल की पहाड़ियाँ। महादेव एवं मैकाल की पहाड़ियाँ। तो राज्य के दक्षिणी भाग में मैकाल की एवं महादेव की पहाड़ियाँ। कौन से भाग में? दक्षिणी भाग में। अब दक्षिणी भाग में कौन सा राज्य अपन को वो करता है, छीता है, तो इसको आप बता सकते हैं। अभी मैं बता दूंगा आपको। दक्षिण में हमको कौन सा राज्य छीता है? महाराष्ट्र छीता है, इसको ध्यान रखना। दक्षिण में कौन सा राज्य छीता है हमें? महाराष्ट्र छीता है। दक्षिणी भाग में कौन कौन सी पहाड़ियां हैं? मैकाल की और महादेव की पहाड़ियां हैं। इनकी तलहटी में अनेक पठार व जंगल स्थित है। क्या स्थित है इनकी तलहटी में? तलहटी समझते हो, नीचे की ओर क्या है? पठार और जंगल है। कहाँ? दक्षिण में मैकाल और महादेव की पहाड़ियों में स्थित क्या क्या है? पठार और जंगल हैं। अब आते हैं आईएमपी थॉट्स पे, थोड़ा एमपीपीएससी से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये ट्रिक भी है।
क्वेश्चन आपको ऐसे आते हैं कि निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश की सीमा किस राज्य से नहीं छूती है? तो आपको मैं बता दूं किस राज्य से नहीं छूती, तो देख लीजिए। उत्तर मच्छर गुरु, क्या है ये? उत्तर मच्छर गुरु, इसको ध्यान रखना, उत्तर मच्छर गुरु। इसका ये क्या है, कौन कौन से राज्य मध्य प्रदेश से छूते हैं या फिर स्पर्श करते हैं, तो देख लीजिए। उत्तर का मतलब होता है उत्तर प्रदेश, माँ का मतलब होता है महाराष्ट्र, छा का मतलब होता है छत्तीसगढ़, गा का मतलब होता है गुजरात, रा का मतलब होता है राजस्थान। तो पांच राज्य हैं जो मध्य प्रदेश को छूते हैं या फिर मध्य प्रदेश को जो स्पर्श करते हैं। तो कौन कौन से? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, राजस्थान और गुजरात। अब ध्यान रखना है। मध्य प्रदेश की सबसे अधिक सीमा किस राज्य से लगती है? तो उत्तर प्रदेश से लगती है। और सबसे कम सीमा किससे लगती है? गुजरात से। कौन सा जिला है? बड़ौदा जिला से छूती है, इसको ध्यान रखना है। और मध्य प्रदेश के कुल कितने जिले हैं जो कर्क रेखा के होकर गुजरती हैं? दो मिनट। मध्य प्रदेश के टोटल चौदह जिले, इसको ध्यान रखना। कितने जिले हैं दिख रहा है यहाँ सफेद डॉट में, देखना आप कि कितने जिले हैं, चौदह जिले हैं जो कर्क रेखा से होकर गुजरती है, जिनके ऊपर से कर्क रेखा हो जाती है। तो बस आपको क्या करना है, मैंने आपको पहले ही बता दिया कि जब भी आप मेरा लेक्चर पढ़ें तो उसके पहले आपको रजिस्टर रख लेना है, जितने भी मैं क्वेश्चन बोलूँ उनको लिख लेना है। वन लाइन थॉट है, क्योंकि ये M P P S C pre के लिए हैं, तो इनके लिए आप डायरेक्ट लिख सकते हैं और डायरेक्ट याद कर सकते हैं, यही सीधे क्वेश्चन आते हैं। तो बस यही था हमारा आज का लेक्चर। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा हो तो हमारे लेक्चर को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। THANKS FOR WATCHING MY YOUTUBE CHHANEL STEP STUDY CENTER by Mukul sir. Like, share and subscribe. Join Telegram, F B and Instagram. और यदि आपको कोई डाउट है तो आप हमारे फ़ोन नंबर पर आप या हमारे व्हाट्सएप नंबर पर हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सर हमें ये डाउट हो रहा है, ठीक ना। तो मिलते हैं फिर कल के लेक्चर में। THANKS FOR WATCHING MY YOUTUBE CHHANEL.